अब बात करते हैं inelastic collision in one dimension. In elastic collision का मतलब यह हुआ कि दो बॉडी टकराई। देखिए मैं मान लेता हूं, सपोज करिएगा कि दो बॉडीज हैं, ये एक बॉडी है, ये एम वन मास की है, और ये बॉडी है, ये एम टू मास की है, जो एक दूसरे की तरफ U one U two velocity से अप्रोच कर रही हैं। <clears throat> ये बिफोर collision हो रहा है, बिफोर collision हो रहा है। अब ये कोलाइड की और कोलाइड करके चिपक गई एक दूसरे से, अलग नहीं, चूंकि इलास्टिक है नहीं। जब टकराएंगी, टकरा करके ऐसे, चूंकि जब दबेंगी हल्की सी, तो दबने से अगर ये इलास्टिक होती तो एक दूसरे को रिपेल करती और अपनी पुरानी पोजीशन में आने के लिए ये रिस्टोरिंग फोर्स लगाती, धक्का मारती और एक दूसरे से अलग हो जाती। लेकिन ये क्या हुआ कि ये कोलाइड हो गई और कोलाइड होके ये चिपक गई ऐसे ही, या यूं कहिए एक, एक दूसरे के अंदर चली गई, जो भी जैसे भी चली गई। कुल मिलाकर के टोटल जो बॉडी हो गई ये कैसे भी चिपक सकती है, ऐसा नहीं कि ऐसे भी हो सकती है या ये ऐसे भी हो सकती हैं, ठीक है। जैसे गीली मिट्टी होती है, ऊपर से नीचे फेंका, फट से आकर के नीचे चिपक जाती है, ठीक है। तो ये अब टोटल मास कितना हो गया, M one plus M two, और ये दो कंबाइंड जो है वो we velocity से चलने लगी। तो हमने कहा भाई यहाँ पर मोमेंटम कंजर्व रहता है लेकिन काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहती, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी कहीं ना कहीं चूंकि वो टकराई हैं और आपस में चिपक गई हैं, तो, तो एक दूसरे से जो कुछ हीट उसमें क्रिएट हो गई, हुई, हुई होगी, ठीक है, वो उसमें खर्च हो गई होगी। तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो मोमेंटम कंजर्व रहेगा और काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहेगी। हाँ, टोटल एनर्जी कंजर्व रहेगी, ठीक है, लेकिन टोटल एनर्जी का कोई फार्मूला यहाँ नहीं आएगा, क्योंकि टोटल एनर्जी में साउंड एनर्जी भी होगी, फट से लड़ी होगी, टक से आवाज़ आई होगी, हीट भी क्रिएट होगी, हीट एनर्जी रही होगी, तो वो यहाँ कैलकुलेशन में दिखेगी नहीं, इसलिए उसका हम मैथमेटिकली कैलकुलेशन नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये डायग्राम समझ में आ गया। तो देखेंगे अभी हमने कहा भाई इसमें मोमेंटम कंजर्व रहता है, तो by law of conservation of momentum, by law of conservation of linear momentum, लीनियर मोमेंटम। टकराने के पहले क्या था, M one U one plus M two U two is equal to, टकराने के बाद M one plus M two into V one. ये पहला इक्वेशन है। अच्छा, अब आपने कहा भाई काइनेटिक एनर्जी कंजर्व नहीं रहती है, तो आप इतना निकाल सकते हो, kinetic energy before collision, before collision कितना है, इसको के वन मान लें, तो half M one U one square plus half M two U two square. Kinetic energy after collision, इसको मैं के टू मान लेता हूं, तो half M one plus M two into V square. Equation कितने मिल रहे हैं आपको, अननोन छोड़िए, इक्वेशन कितने मिल रहे हैं, कहाँ दो हैं, एक ही तो मिल रहा है आपको। ये इक्वेशन थोड़ी है, ये तो वैल्यू निकलेंगी आपकी। तो इक्वेशन यहाँ एक ही मिल रही है, और कितनी अननोन वैल्यू है, एक अननोन वैल्यू एक ही इक्वेशन मिल रही है, निकाल लेंगे हम, नहीं समझे। तो कुल मिलाकर के जितनी अननोन वैल्यू होती है उतने इक्वेशन होने चाहिए। इससे हम कुछ निकाल नहीं सकते। हाँ, वैल्यू निकाल सकते हैं, अगर वैल्यू जब we one यहाँ से निकाल लेंगे तो वी वन वी टू यहाँ रख करके, या we sorry we यहाँ से, वी वन क्यों मान रहे हो, यहाँ वी मानो ना, अगर वी यहाँ निकाल लेंगे तो वी निकाल करके हम यहाँ वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है। तो हम चाहें तो के वन के टू में एक रेशियो निकाल सकते हैं, तो के वन अपान के टू अगर करें, अगर करें, कोई ज़रूरत नहीं हमें है, हमारा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है कि इतना करना ही करना हमको है, तो ये हम करेंगे तो आएगा half M one U one square plus half M two U two square upon half M one plus M two into V square. ये भी एक इक्वेशन हो सकता है, देंगे। अब एक केस हो सकता है कि भाई सेकेंड बॉडी हो सकता है रेस्ट में रही हो, वो तो एक स्पेशल केस है कि अगर मान लिया you to rest में है, मतलब एक बॉडी, एक मान लिया एक लकड़ी का टुकड़ा है, वो रेस्ट में था और एक, एक गोली हमने मारी और गोली आके उसमें धंस गई अंदर, उसी के अंदर रह गई। अब वो सिस्टम बन गया, गोली प्लस लकड़ी का टुकड़ा, और दोनों मिलकर के एक साथ आगे बढ़े, तो ये हो सकता है you to zero हो। तो एक स्पेशल केस आप लिख सकते हैं, एक स्पेशल केस कर सकते हैं, स्पेशल केस मतलब ये मेरी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये हमारा कैलकुलेशन जैसा दिया होगा ऑन स्पॉट हम करेंगे। अगर के कह रहे हैं कि if U two is equal to zero, अगर ऐसा है कि सेकेंड बॉडी रेस्ट में है, अब आप कहेंगे पहली बॉडी रेस्ट में हो तो चलेगा, अरे भाई पहली बॉडी रेस्ट में होगी टकराएगी कौन जाकर के, सेकेंड बॉडी मतलब पहली जाकर टकरा रही है। तो अगर you to rest में है तो यहाँ क्या आ जाएगा, M one U one is equal to M one plus M two into V. तो यहाँ से हम वी की वैल्यू निकाल सकते हैं, M one U one upon M one plus M two, V निकाल लिया। और यहाँ पर देखिए एंड ये तो हमने क्या किया है बाई इक्वेशन वन, यहाँ पर कहाँ से निकाला है, इक्वेशन वन से निकाला है। अब इक्वेशन टू से देखिए, बाई इक्वेशन टू, टू में अगर मैं you to को जीरो कर देता हूं तो के वन अपान के टू क्या निकलेगा, K one upon K two is equal to, ये तो जीरो हो गया, हाफ हाफ कट गया था, तो ये आ गया M one U one square upon M one plus M two. जब आप we square करोगे तो क्या आएगा, M one square U one square ऊपर जाएगा M one plus M two का होल स्क्वायर। जरा इसे कैलकुलेट कर लीजिएगा, अपान के वन, तो K one upon K two is equal to, यहाँ से एम वन ये है, यहाँ से ये स्क्वायर कट गया, you one C one cut गया, एक एम वन से एम वन कट गया, तो आ गया M one plus M two upon M one. अब ये आपका रेशियो हो गया, ठीक है। तो ये कोई रटने वाली चीज़ नहीं है कि एक चीज़ प्रूफ होके आ गई, ठीक है। एक सिस्टम है, एक, एक, एक एक्सप्रेशन है कि अगर मान लिया सेकेंड बॉडी रेस्ट में है तो दोनों बॉडी के, अ, जो काइनेटिक एनर्जी है उनका रेशियो क्या होता है, के वन अपान के टू, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका Elastic Collision. तो आप कर सकते हैं कि एज, हाँ ये लिख सकते हैं as M one plus M two is always greater than M one, ये हमेशा एम वन से बड़ी होगी वैल्यू, यानी कि M one plus M two upon M one will be always greater than one, यानी K one upon K two is greater than one, यानी K one greater than K two. ये क्या शो कर रहा है? हाँ, मतलब काइनेटिक एनर्जी में लॉस ही होना है, हमने बताया भाई दो बॉडी जाके टकराई, टकराने, टकराने के पहले तो बड़ी ताकतवर थी, मैं जाके उसको उठा के पटक दूंगी, इनकी ऐसी की तैसी कर दूंगी, और टकराने के बाद पता चला गड़बड़ हो गया, है, किसी का सर फूट गया, किसी के दांत टूट गए, क्योंकि टकराने के बाद कुछ एनर्जी खर्च हो गई, साउंड में हो गई, किसी चीज़ में हो गई, तो यानी काइनेटिक एनर्जी में लॉस ही होता है, ये कहने का मतलब है, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि लॉस हुआ तो कहीं ना कहीं गेन हुआ होगा, किसी और फॉर्म में निकला होगा, ठीक है। हाँ, तो ये हो गया। अब लिखिए elastic collision in two dimension. अगला है elastic collision in two dimension.
Collision, हाँ वो लोग ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, elastic collision in two dimension. अब दिक्कत है कि ये कान पकड़ने वाला क्लास तो होता नहीं, ठीक है। अब ये मालूम हो कि क्यों नहीं इधर पकड़ लिया, क्यों नहीं उत्तर दे रहे हो, ठीक है। ये इनविजिबल वर्चुअल क्लास है, ठीक है, तो जरा समझने की कोशिश करिएगा, सावधान। देखो ये जो टू डायमेंशन का कंसेप्ट है ना, ये अगर आप बुक में डायग्राम समझेंगे तो डायग्राम को बहुत अच्छी तरह से समझाया नहीं गया है। देखो वो अभी हम अभी करिएगा नहीं, वो दिखाई ये रहे हैं कि एक बॉडी ये ले लेते हैं और ये कहें एम टू मास की बॉडी है और ये रेस्ट में है, रेस्ट में हो भी सकती है और रेस्ट में नहीं भी हो सकती है, ठीक है। आप मतलब रेस्ट में ले रहे हो, बुक में दिया है तो ऐसा नहीं कि रेस्ट में लेंगे। और वो कह रहे हैं कि ये एक बॉडी है और ये you one velocity से चल रही है, एम वन मास की है, और ये टकराई, और टकराने के बाद हुआ यूँ कि ये बॉडी इधर चली गई और ये बॉडी इधर चली गई, अलग-अलग चली गई, ठीक है। तो आप कहेंगे भाई ये बताइए, हैं, हाँ वही है, हाँ वही है, एक बॉडी इधर गई, एक बॉडी इधर गई। अब क्वेश्चन ये उठा कि भाई क्यों इधर उधर जाएँगी, क्या लॉजिक क्या है भाई, क्योंकि बुक में दिया है टू, टू डायमेंशन तो टू डायमेंशन में जाएँगी, ऐसा नहीं है। देखो ध्यान से, कभी आप कैरम खेलते हो तो क्या स्ट्राइकर होता है? अरे सुने, अरे तो गोटियों के नाम तो मालूम होंगे ना, जिस, जिससे आप हिट करते हो उसको क्या कहते हैं? स्ट्राइकर, स्ट्राइक करता है वो ना। देखो स्ट्राइकर क्या करता है जरा समझिएगा। अगर वो स्ट्राइकर सामने वाली गोटी के बिल्कुल बीच में जाके टकराए, बीच में टकराए, ठीक है, तो दोनों एक साथ आगे बढ़ती हैं, है मैं राइट? लेकिन अगर थोड़ा कॉर्नर से हिट करे, वही यहाँ पर होना है, वही यहाँ पर होना है, तभी जाके ऐसे ऐसे जाएँगी, ठीक है। मतलब देखिएगा डायग्राम में बुक में ऐसे ही बना हुआ है, लेकिन एक्चुअल में यहाँ ऐसा नहीं होता है। देखिए ध्यान से, लफड़ा क्या हो, ये इतना आपको डिटेल में लिखना नहीं है, लेकिन डिटेल में समझना जरूर है। देखो ध्यान से, ये आपकी एक बॉल है, ये इसका सेंटर ऑफ मास है, ठीक है, और दूसरी ये इसका सेंटर ऑफ, ये रेस्ट में भी हो सकती है, ये चल भी रही हो सकती है, ऐसा चल रही हो, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो दोनों केस आप ले सकते हैं कि चल भी रही है। और दूसरी बॉल का सेंटर ऑफ मास जो है ना, ये, ये थोड़ा सा ऐसी बॉल है, दिया नहीं है बुक में, सामने बनाया गया है, ऐसा है नहीं, ये, ये ऐसे you one velocity चल रही है ना, और इसका सेंटर ऑफ मास ऐसे है, चल नहीं रही है, ये मैं रेस्ट में ले रहा हूं, तो ये तो बिफोर collision ऐसा हुआ है, बिफोर collision ऐसा नहीं है, यानी दोनों के सेंटर ऑफ मास जो है ना, ओ और O dash, they are not on the same line, ये दोनों सेम लाइन में नहीं है। आप प्रैक्टिकली समझिएगा, स्ट्राइकर की अब मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि जब दोनों कट मारती हैं तब जाके इधर उधर भागती हैं, ठीक है। अब देखो यानी ये जाके ये जो है ना ये यहां कहीं टकराएगा ना, अगर मैं समझूं ये टकराएगा तो ऐसे टकराएगा ना, यहां कॉर्नर से टकराएगा, तो यानी collision कैसे होगा? Collision एक्चुअली इसका ऐसे होगा, ये ऐसे और ये इसका सेंटर ऑफ मास ये, और ये थोड़ा सा नीचे, इसका सेंटर ऑफ मास यहां कहीं होगा, ठीक है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अच्छा, टक्कर जो होगी वो धक्का कौन मारेगा? कैन पूरी, कैन नहीं, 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 सुनिए, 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 कैन पूरी ताकत से धक्का लगाओ तो ताकत आपका सेंटर ऑफ मास ही लगाता है, जहां पर पूरा मास आपका एक्ट करता है। तो एक्चुअली जो धक्का लगेगा ना वो इधर लगेगा, ठीक है, एक बॉल पे। तो एक बॉल, एक बॉल चली गई ऐसे, ठीक है, ज्यादा बाहर जा रही है, समझ में आ रही है? अब समझ गया ना, यहां गई है, यहां तक समझ में आ रही है, कहां तक आ रही है? हाँ, तो ये बॉल इधर चली गई, चली गई कौन सी? ये वाली बॉल जिसको धक्का मारा है, यानी कि एम टू मास वाली, एम टू मास वाली यहां चली गई, और हमने कहा ये we to velocity से गई, ठीक है। ये एम वन मास की थी और ये you one velocity से चल रही थी, और ये एम टू मास की थी, और ये हम फिलहाल शुरुआत में रेस्ट में मान रहे हैं, नहीं भी हो सकती रेस्ट में। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अब देखो जब ये इसको धक्का इधर मारेगी तो ये इसको धक्का इधर मारेगी, लेकिन कोई रिजल्टेंट इसकी वेलोसिटी होगी ना भाई, नियमता इसको इधर जाना चाहिए, लेकिन ऑलरेडी ये मोशन में है ना भाई, ये तो रेस्ट में थी तो धक्का में इधर चली गई, लेकिन ये तो मोशन में थी ना, तो ये, ये, ये किधर मोशन में है? ऐसे मोशन में है ना, और ये धक्का ऐसे मार रही है, तो ना तो ये ऐसे जाएगी ना ऐसे, ये किसी और रिजल्टेंट डायरेक्शन में चली जाती है। ये एम टू मास की body U two V two V, हाँ, एम वन मास की बॉडी you one velocity चली जाती है, और ये हॉरिजॉन्टल से ये अल्फा एंगल पे जाती है, ये बीटा एंगल पे जाती है। समझ में आ गई बात? आप चाहे तो मैं डायग्राम को समझाने के लिए बना रहा हूं बहुत सारे गोले। तो अगर आपसे कहा जाए कि Elastic Collision और टू डायमेंशन वन डायमेंशन होता कब है, बोले किताब में लिखा होता है तब होता है। देखिए जब दोनों के सेंटर ऑफ मास सीधे में टक, सीधे टकराते हैं तो वो इलास्टिक है, इनइलास्टिक वो तो नेचर ऑफ द बॉडी पे डिपेंड करता है, लेकिन सीधे टकराते हैं तो लीनियर मोशन होता है, ठीक है। और अगर वो सीधे न टकरा करके दोनों के सेंटर ऑफ मास थोड़ी दूरी पर होंगे तो वो उसको कट मार देगा, कट मारेगा तो दोनों इधर उधर फैल जाएंगे। लॉजिक समझ में आई?
हाँ, अच्छा, अब इसमें कंजर्वेशन चूंकि इलास्टिक है दोनों कंजर्व रहेंगे, ठीक है। तो अब डायग्राम को थोड़ा सा नीट एंड क्लीन बना लिया जाए। सेकेंड वाली बॉडी को हमने यहां पर रखा है, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, ठीक है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, और हमने इसको रेस्ट में रखा है, नहीं भी हो सकती है रेस्ट में, यानी अगर पहले से चल रही है तो M one M two U two इसका मोमेंटम हो सकता है, इस पर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। जब टकराई तो एक बॉल इधर चली गई और एक बॉल इधर चली गई। अगर प्रैक्टिकली हम आपसे कहें कि इधर कौन सी बॉल जाएगी, जिस एम टू ही को ही जाना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, एक, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अगर ये वाला सेंटर ऑफ नीचे से टकराया होता, अगर इसका सेंटर ऑफ मास नीचे रहा होता, यहां टकराया होता ऐसे, तो फिर ये उधर जाती, ठीक है। वैसे तो कोई मतलब नहीं है, लेकिन जब डायग्रामेटिकली कहीं पर कोई कंपटीशन में स्टूडेंट को फंसाने की कोशिश करेगा एग्जामिनर तो ये बताएगा वो, ठीक है। इसलिए मैंने बहुत हिसाब से बताया कि कैसे ये जा रही है, एम टू ही इधर क्यों जा रही है। तो एम टू मास की बॉडी इधर चली गई we to velocity से, और मैंने माना ये बीटा एंगल बनाते हुए गई, और एम वन मास की बॉडी इधर चली गई वी वन वेलोसिटी से by making alpha angle. Logic समझ में आई? अच्छा, तो अब आप पहले तो कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम करेंगे, ठीक है। अब अगर वेक्टर की हम बात करें तब तो एम वन वी वन और एम टू वी टू कर दो, लेकिन डायरेक्शन की बात करें तो पहले आप लिखेंगे linear conservation of linear momentum along X axis. क्योंकि मजबूरी है, ये जो बॉडी जिधर ये जा रही है ना उधर ये नहीं जा रही थी शुरुआत में, तो आप लिखेंगे by law of conservation of linear momentum, linear momentum along X axis, along X axis. जरा समझने की कोशिश करिए, पहली बॉडी एक्स एक्सिस की तरफ जा रही थी किस मोमेंटम से, एम वन, यहां लिख रहा हूं एम वन you one. दूसरी बॉडी रेस्ट में थी, दूसरी बॉडी रेस्ट में थी, एम टू you to हो भी सकता है, ये ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होना कि, कि इन इलास्टिक में वो रेस्ट में ही रहेगी, ऐसा नहीं है। इज इक्वल टू, अब देखो पहली बॉडी की वेलोसिटी एक्स डायरेक्शन में कितनी है, M one V one cos alpha plus M two V two cos beta. ये पहला ही क्वेश्चन हो गया।
ठीक है। अब लिखेंगे conservation along Y axis, along X axis and Y axis, एक साथ लिखे दे रहे हैं, ठीक है। देखो वाई के अलोंग शुरुआत में कुछ था मोमेंटम, नहीं था तो जीरो था, ठीक है। अब यहां देखिए इधर वाई के अलोंग क्या है, M one V one sine alpha, और ये नीचे की तरफ जाएगी ना, minus M two U, M two V two sine beta, ये दूसरा इक्वेशन हो गया। अच्छा, जब बात हम करेंगे काइनेटिक एनर्जी की, चूंकि वो तो वेक्टर, उसको डायरेक्शन से मतलब नहीं है, किधर हो जाओ क्या जरूरत है, पूरी वैल्यू सेम होनी चाहिए। तो law of conservation of kinetic energy जब करेंगे तो उसमें अल्फा बीटा से मतलब नहीं होगा, ठीक है। तो by law of conservation of, law of conservation of kinetic energy, तो क्या आएगा, half M one U one square is equal to half M one V one square plus half M two V two square. ये इक्वेशन नंबर थ्री है। अब बताओ यहां पर कितने इक्वेशन मिले, कितनी अननोन वैल्यूज हैं? हैं? अननोन वैल्यू तीन है, चार है, V one V two alpha beta. आप जरा समझिएगा, यहां पर तीन इक्वेशंस हमारे पास है, चार अननोन वैल्यू हैं, और जबकि मेरा इक्वेशन सिस्टम क्या कहता है कि भाई जितनी अननोन वैल्यू होंगी उतने ही इक्वेशंस होने चाहिए। तो मैं इन तीन इक्वेशन से तीन ही वैल्यू निकाल सकता हूं। तो यहां जब आपको न्यूमेरिकल दिया जाएगा तो V one V two alpha beta में एक चीज दी हुई होगी आपको, पक्की बात, तभी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। लॉजिक समझ में आई? तो इसे नोट करें, कंफ्यूज तो नहीं है आप? लॉजिक समझ में आई? एम टू इधर कब जाएगा इधर कब जाएगा, हाँ ये पकड़ लीजिएगा। कहीं पर अगर कहीं पर मान लिया, पहले नोट करिए फिर हम बात करें। देखिए कहीं पर मान लिया, देखो दो चीजें मैं बता रहा हूं, एक तो यहां की अभी बता भी चुका हूं, जैसे ये आपका एक बॉल है, ये इसका सेंटर है, है ना, और एक बॉल थोड़ा ऊपर है और ये इसका सेंटर है। अब ये अगर हिट करता है जाकर के यहां कहीं, तो ये वाला बॉल उधर जाएगा, ये वाला, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा होता, ये पहला वाला बॉल है और ये इसका सेंटर है और दूसरा वाला बॉल थोड़ा नीचे है, ये इसका सेंटर है और ये जाके यहां हिट करता है इसको यहां पे, तो ये वाला बॉल नीचे जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक नोट करके लिख लीजिएगा, एक नोट करके लिख लीजिएगा, अभी हम बता चुके हैं, वी नो दैट, ये शुरुआत में हमको बताना चाहिए था, वो बाई चांस दिमाग से उतर गया, आपके यहाँ सर होगा भी नहीं, नहीं बता देता हूँ। वी नो दैट कि in elastic collision, in elastic collision, elast in नहीं वो वाला Elastic Collision में, इन व्हेन collision इज इलास्टिक, ऐसे लिखो नहीं कंफ्यूजन हो जाएगा। When collision is elastic, collision is elastic, जब collision इलास्टिक होता है तो हम जानते हैं कि, अ, relative velocity of approach is equal to relative velocity of separation होता है, यानी कि u one minus u two is equal to v one minus v two होता है। एक चीज और देखो, u one minus u two upon v one minus v two जो होता है, इसको हम ई से डिनोट करते हैं, इसको कहा जाता है कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन। सुना है ना, ये कहलाता है कोफिशिएंट ऑफ, हाँ, कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कहलाता है, ठीक है। और देखिए अगर मान लिया अगर ई की वैल्यू वन है तो ये Elastic Collision है, ये कैसा है, Elastic Collision है। दूसरा है if E is less than one तो inelastic collision, inelastic collision. और अगर ई जीरो है तो एक प्लास्टिक Collision भी होता है, <clears throat> प्लास्टिक Collision, ठीक है। <clears throat> देखिए नहीं मैं बता रहा हूं, नोट कर लिया। देखिए <clears throat> बॉल <clears throat> ऊपर से गिरी, नीचे गिरी और उसी हाइट तक चली गई, तो यहां ई की वैल्यू वन होगी। ये कैसा collision होगा, Elastic Collision होगा, ठीक है। दूसरा केस देखिए, बॉल ऊपर से गिरी, नीचे गिरी और थोड़ी दूरी तक गई, पूरी हाइट तक नहीं जा पाई, यहां ई लेस देन वन होगा, कैसा collision होगा, In elastic collision होगा। बॉल ऊपर से गिरी, नीचे गिरी और गिरी तो गिरी, फिर गिरी रह गई, ऊपर गई नहीं, तो ई यहां पर जीरो हो जाता है, ये प्लास्टिक Collision है।